हेलो फ्रेंद्स लाइफस्टाइल आप सब का स्वागत है तो मैं कर रही हूँ लंच की तयारी सुबह में टिफिन वगरा हूँ चुका है आज में सुबह में हरे पैच की सब्जी बनाई थी तो वह लेकर जा चुके हैं हजबन और बेटा सुबह में मैंने बनाया था तो अभ तो इसके मान में फिर मैंने इसको साफ कर रहे हूं अच्छी तरह से खोल खोल कर देखकर साफ करना बहुत जरूरी है अगर नहीं साफ करेंगे तो इसके अंदर कीड़े वागरा रहते हैं बट इसके सब्जी बहुत टेस्टी लगती है और मैं आज इसको एकदम हरे मसालों मैं बनाना अब को बताँगी जो कच्छा मसाला होता है ना मैं उसके अंदर आपको इसको बनाना बताऊंगी और बहुत आप कम से समान में यह बहुत अ coffee बनकर तयार हो जाती है और टेस्टी भी बहुत जादा लगती है चाए रोटी के साथ खाईए चाए पराठे के साथ या सिर्फ चावल के साथ में ही खाईए आप इसको और यह बहुत टेस्टी लगती है तो मैं अभी तो रोटी बनाने वाली नहीं हूँ मैं भी सिर्फ यह सब्जी और चावल बनाऊंगी और मैं और बेटा ही हैं बस तो हम लोग दोनों इसको खा लेंगे क्योंकि सुबह में मैंने फराटा और सब्जी की जो हमने बनाया था ना वह मैंने नास्टे में भी कर ली थी तो आप रोटी खाने का बिल्कुल मोड भी नहीं है और देखिए यह सेम साफ करने के वन में मैं इसको पानी में दो कर अच्छे से बॉil करने के लिए रख दी हूं बस इसको पान से कर देगा को सबनी है तो देखिए अब मैं इसको इसमाल निकाल दे रही हूं और फिर मैं आपको बताती हूं कि क्या इसके अंदर हमको मसालर लगेंगे बिल्कुल अग्दम करऩerkा लगेगा तो देखिए मैं यहां पर पीली वाली जो कर लाहनि होती नहीं उसको मैं बिग लिए तीन टमाटर है यह चुटे-चूटे से टमाटर थे इसको 3 तीन टमाटर में चार तुड़ों में इसको काट लोगी और आप धिखें हमारी यह मसाले इसको पीस लेंगे और में उपर से मसाला डालूंगी तो वो भी कुछ जारा मसाला नहीं है वो भी आपको दिखाती हूं में और जट पट सी ये सबजी बनकर तैयार हो जाती है इसमें मैंने चार अलू भी डाले थे तो अलू मैंने बॉल करके लिया था अलू इसमें डाला था आप भी बॉल करके डालिएगा अभी जो नया आलू आ रहा है ना वो बहुत टेस्टी लगता है खाने के लिए तो देखिए मुझसे यहाँ पे क्लिप मिस हो गई मैंने सिर्फ तेल के अंदर सुखी मेति का तलखा दी हूँ एक चमच सुखी मेति डाली थी मैंने और इसमें हमारी बॉल की हुई सेम पापड़ी मैंने डाल दी हूँ अब इसको हलका सा में भूनना है और इसके अंदर बस दिखें मैंने चार आलू लिये थे ना इन चार आलू को छोटे-चोटे टुकड़ों में काटकर मैं इसमें डाल दूंगी तो यह जो उबले हुए आल बहुत टेस्टी भाजी लगती है यह खाने के लिए और इसके बाद में अभी बस दीकि भून चुका है इसमें मैंने हारा मसाला डाल दी हूँ हारा मसाला डालने के बाद में जो हमने पीसके रखा था अब मैं इसमें डालूंगी हल्दी एक चमस धनिया का पावडर टमाट नमग अइस सम Learn more अ मिला कर इसको मैं नमिक्स कर दूँँ कि एक और इसको धकर 2 मिनित के लिए मैं इसको भूनने दोगी और फिर मोने के बादon में हम इसको देखेंगे तो टमाटर भी थोटा सा नरम हो चुका होगा और देखिए मनें तो यहां पर दामाटर मेरे नरम हो च हमको पकाना है जब हरा मसाला हम डालते हैं तो सब्जी को ज्यादा नहीं पकाना है वरना वह कलर चोड़ देगा उसमें ऐसा कुछ रहता नहीं है जिसको आपके पकाने की जरूत पड़ेगी वह चटनी जैसे ही था बड़ सिर्फ उसमें हमने जो पीली वाली राही होती न वह देखिए आप सारे टामाटो को मैं पर तोड़ ले रही है मैश कर ले रही हूं थोड़ा पानी में डाला था थोड़ा और पानी में डालूंगी और बस इसको बिल्कुल ता लट पटा सा सब्जी बनाओंगी मैं ज्यादा तरी वाला सब्जी नहीं बनाओंगी आप चाहे सब्जी और देखिए इतनी सिंपल से मसालव में इतनी अच्छी टेस्टी वाली सबसे बेस्ट यह टेस्टी बनती है बहुत जादा और अभी मैं जब मैं वाइस ओवर कर रही हूं तो मुझे देखकर भी यह हो रहा है और यहां पर मैंने चावल डग दी हूं बस आप यही था आज का मेरा वीडियो मिलती हूं अब आपको मैं अपने नेक्स वीडियो में और यही कुछ भी अच्छा लगाओ तो एक लाइक जरूर देदीजीगा और यह जो सेम की सज्जी है इसको जरूर बनाएगा चलिए मिलती हूं नेक्स वीडियो में बाई